आज हम class-12physics के यूनिट थ्री के एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो चलिए अब हम जल्दी से क्वेश्चन को जान लेते हैं। तो क्वेश्चन है, विद्युत बल एवं चुंबकीय बल में अंतर लिखिए। तो चलिए अब हम विद्युत बल एवं चुंबकीय बल में अंतर लिख लेते हैं। तो विद्युत बल में पहला अंतर हो जाएगा, आवेश पर विद्युत क्षेत्र के कारण लगने वाले बल को विद्युत बल कहते हैं। तो हमें पहले अंतर में उसकी डेफिनेशन दे देना है। और अब हम जान लेते हैं चुंबकीय बल क्या है। आवेश पर चुंबकीय क्षेत्र के कारण लगने वाले बल को ही चुंबकीय बल कहते हैं। और विद्युत बल का परिमाण F बराबर क्यू ई होता है। और
जबकि चुंबकीय बल का परिमाण F बराबर Q V B sine theta होता है।
विद्युत बल में जब विद्युत क्षेत्र में आवेश विरामावस्था में होता है अर्थात स्थिर होता है तब भी इस पर बल कार्य करता है। अर्थात जब विद्युत क्षेत्र में आवेश विरामावस्था में होता है तो विद्युत बल में तब भी बल लगता है। और जबकि यदि चुंबकीय क्षेत्र में आवेश विरामावस्था में हो अर्थात स्थिर हो तब इस पर कोई बल कार्य नहीं करता है। अर्थात जब चुंबकीय क्षेत्र में आवेश विरामावस्था में होता है तो चुंबकीय बल में कोई भी बल कार्य नहीं करता है, क्योंकि इसका परिमाण होता है F बराबर Q V B sine theta. अर्थात यहाँ पर जो V है अर्थात वेग है वह जीरो हो जाएगा, तो इसका मान F बराबर जीरो हो जाएगा, इसलिए इस पर कोई भी बल कार्य नहीं करता है।
सॉरी, यहाँ पर ये क्षेत्र नहीं है, यहाँ पर बल है, तो आपको बल लिखना है। विद्युत बल का मान आवेश के परिमाण एवं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पर निर्भर करता है, क्योंकि यहाँ पर जो विद्युत बल है उसका परिमाण F बराबर क्यू ई होता है। अर्थात यहाँ पर Q है आवेश का परिमाण और E है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। और जबकि चुंबकीय बल का मान आवेश के परिमाण, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के अतिरिक्त आवेश के वेग और आवेश की गति की दिशा पर निर्भर करता है, क्योंकि यहाँ पर जो चुंबकीय बल का परिमाण होता है वह F बराबर Q V B sine theta होता है। तो यहाँ पर Q होता है आवेश का परिमाण और V होता है आवेश का वेग और B होता है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। और यहाँ पर जो साइन थीटा है वह होती है यहाँ पर जो वेग होता है उसकी दिशा। तो यदि यहाँ पर यदि V का मान जीरो हो जाए या फिर साइन थीटा का मान जीरो हो जाए तो यहाँ पर जो F है अर्थात चुंबकीय बल है उसका मान जीरो हो जाएगा। Thank you.